हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं निकल भाएं भाहा निकल वह निककल अट डरूप की पीषय का अपने भाहा यह धिखाती हो तुझे रहत एच्छ वार्ट तुम दोनों का भी भरता बला दोगी वह थार ने किया दे रही है चल निकल भारत दिखाती हो तुझे चल भारे कल अरे से तो छोट लगी है खून भी पहरा है पहले इसको जिल जाना होगा क्या हो रहे है अपे पहले अपिष्क है न किया है अभी यहां पे अक्षीजिण किया है हुआ आरे यह तो भी होश वह थाखी है मैं पिशोज दो लगारा है इसको खोलो दर्वादा खोल खोल अंदर से लोक है इसके जान खत्रे में खोलो अशको कोई ते रड़की दर्वादा खोल नर्स, जल्दी से इसका इलाज करो, पुली स्टेशन ने जाना है इसके वज़े से आज मर जाते हम चाहे कुछ भी हो जाए, छोड़ूगा ना इसे में इसे जेल पेज कर रहूँगा, हमारी जान चली जाती तो शरा मानी चाहिए आपको, इस लड़की के इसने हालत खड़ाब है और आपको पॉली स्टेशन के पढ़ी है ले चलो नर्स, तुम भी उसकी जगा लेटी होती तो मैं क्यो, मुझे पता है, तुम चाहते हो कि मेरा एक्सिजिंट हो जाए नलनी, नलनी का रहा है हमें क्या मालूम, तुझे क्या हम यहां के रिस्रिप्शनिस लग रहा है अरे, अभी एक लड़की के एक्सिनिट दुआ था, उसको थोड़ी देर पर अंदर लेकर रहते, कहा है वो लगता है यह लड़की उसकी दोस्त है अच्छा, वो तेरी फ्रेंड है अच्छा, वो तुम दोनों हो, मुझे भाहर से अभी पता चला है मेरे दोस्का एक्सें तुम दोनों के वज़े सुआ है क्यों, क्यों किया तुम न ऐसा? अगर मेरे दोस्को कुछ भीओअ में तुम दोनों को छोड़ूंगी नहीं केस कर दूंगी हो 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 उल्टा चोर को त्मल को डाते अरे तुम क्या केस करूगी? हम केस करेंगे तुमारे दोस्के उपर दारूपी के गाड़ी को ठोक दिया है चक्मा चूर कर गया हमारे गाड़ी को दिंक अंड ड्राइ के केस में अंदर भीजू न सदे कानून मझ सिखा मुझे? मैं वकील हूँ अहां तुम दोनों के गए काम से तुम दोनों के गए काम से अरे आप लोग सब जानते हैं न कि अस्पताल एर उसके बाजू में आसपास कई भी धन्यू प्रेशन किया तो आपको सजा हो सकती है सारी रक्तर साब शांत रहिए इनाच सारी रक्तरуск तुम ऽ moral स्वस्पतर मेरığ स्वस्योष आसवार स्यर्म ईould स्यर्म कर दो जाना प्रभाइब कर देडा कर दें। कि अदोर नहां रोल है कि उनला वी तून अनला है सर पूरे शरीर पर कम से कम पचीस से तीस गाओंगे कितनी बेरे मिसे मारा है से, इतनी नफरत कई पुरानी दिश्मनी हो गी सा खुण? सर अख, डस्बिन में से, इसका खुण से सनी हुई कैची मिली है लगता है इसका खुण इससे किया गया है ये देखो अब जीट और दमप्रेचर के साहब से तो लड़ता है कि पाच्छे गंटे पहले खोन हो आ है शायद रात को तो तीन बजे के करेंगा दोक्र साहब यह पेशिंट कौन है? सर यहां के बहुत बड़े बिजनसमन वेच जी इनका बेटा है राकिश दो दिन पहले ही यह आइडमिट हुआ था किस चीज का इलाज कर रहे थे? क्या हुआ था इसे? फुट पॉइजनिग पर काफी अच्छा सुधार हो चुका था आज थो हम उसे डिस्चारज भी देने वाले थे अच्छा किस ने खून किया हो का कुछ कुछ बता सकते हैं आप नहीं सर आखरी बार कब देखा था आपने इसे? लगबग रात को ग्यारा बजे जब मैं फाइनलर राउंड अप के लिए यहां आया था तब तक थो सब ठीक था राकेश दवाई लेकर आराम कर रहा था और उसकी माता जी भी यही पर थी अंदर सोफे पर यहां? जी अब कहा है ममी? वो रही सर बाहर बैटी है अप तो कमरे में ही थी ना? राकेश की देखवाल करने के लिए? अज़साद मैं यही पर रुकी थी रात को करीब हन्ड़ा हु बजे मैं अपनी बैट्रीयों लावनियों को घर बष्दिया था उसके बाद मैं राकेश की देखवाल के लिए यही रुखा ही थी सर उसके अगर आप यहीं पर थे तो शायद आपने को देखा होगा याद कीजिए क्या आपने यहां से किसी को आते जाते देखा नहीं सब्सक्राइब मैं अंदर सोफे पे सो रही थे सुवाज अब मैं अग खुली तुरा किश की लाश को देगा मैंने कितनी बेदर्दी से मारा मेरे बैटे को तो अगर मुझे पता होता तो मैं अपने बच्चे को बचाने ही लेती से अभी जी पर कैसे हो सकता है राकेश का खूल हो रहा था और उसकी माँ बगल में अब लेटे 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 पता नहीं चला अब राकेश का जब खूल रहा था तो कुनको बचाने के लेगा चिखा चिलाया होगा हाथ पर जाड़े ओंगे कुछ तो सुनाई पड़ता मा को मा इतनी गहरी निन में सुर रही थी कि उसे सुनाई तक नहीं पड़ा ऐसी विंकी शायद किसे ने जैसे बेहोशी की दवा दियों मुझे तो यहां कुछ नो कुछ तो गड़बड लगती है कुछ नो कुछ नो कुछ तो गड़बड है डलता है कि आपने होस्पिटल में कल कोई अजीब बात होते हुए देखी मेरा मतलब है कोई अजीब आदमी या अजीब हाथ सा कुछ भी सर कल हॉस्पिटल के बार एक एकसिडेंट हुआ था एक लड़की के गारी हॉस्पिटल की दिवार से टकरा गई थी और उसके सर पर काफी चोट भी आई थी कैसी हालत अब इनकी? सर अभी तक होश नहीं आया है तो इसमें अज़िब क्या है? सर वो ड्रिंक एंड ड्राइब का केस था उस लड़की से एक आदमी के गारी का एकसिडेंट हो गया था और वो दोनों आदमी और उसका पीछा करते करते हॉस्पिटल में आये थे और जिद कर रहे थे कि उसको पुलिस के हवाले करके ही मानेंगे कब कब हुआ था यही रात के साड़े दस बिज़े के आस पास वो कपल तो यही बैटकर उस लड़की के इलाज होने का इंतजार कर रहे थे ताकि उसके बाद वो उसे पुलिस चौकी ले जा सके तब ही उस लड़की की एक दोस्ट भी यहाई उन लोगों में जगड़ा इतना बढ़ गया कि मुझे खुद यहाँ आकर उनको शान करना पड़ा तो फेर लेके गए उसे पुलिस टेशन हाँ सर दिश्चाज के बाद ले गए कब कब दिश्चाज देया था लड़की को लगभग दो तीन बजे के आस पास तो से तीन मेजे की भी उस तो खुन हो है कौन से पुलिस टेशन में लेके कुछ बताया शायद शास्त्री नगर पुलिस स्टेशन ले जाने के बात कर रहे थे सर आप आईर से पता चल जाएगा वो लड़की और कंपलेंट करने वाले कपल के बारे में निकिन ज़र आज शास्त्री नेकर पुलिस स्टेशन में फोन करकर पोचो पुछो पोई ड्रिंकर ड्राइब का केस है क्या माँ पर आपे ड्रोडर साब एक काम कीजिए कल रात साड़े दस बजे से लेकर आज सुभे साथ बजे तक यहां हॉस्पोटल में जितने भी लोग मौजुद थे पेशन के रिष्चिदार हो दोस्तों जो भी कोई हो उन सब के लिस्ट चाहिए हमें यहां किस अओ क्या थैंक्यू सुल्ब सब्ड़ कहिना है कि कल रहाता टिंक अंड्राइब कोई भी केस दोगों ने दर्ज नहीं किया यहां ड्रिंक अंड्राइब का केस दर्ज नहीं हुआ है अब शेत यह चक्कर क्या है मुझे तो गड़वड लगती है कहीं ऐसा तो नहीं कि यह राकेश का खून और इस लड़की के गाड़ी का अंड्रिंक अंड्राइविंग का केस दर्ज होना कहीं न कहीं तो संबन लगता है क्या लगता है तुवे वो सकता है सब वो लोग पुली स्टेशन गा ही नहीं वो सकता है यह अग्सिदेंट पिन अपलियो अग्सिदेंट असली था और उसके चोट बे असली थी उस लड़की के सर से बहुत सादा खून निकल रहा था बड़े-बड़े काम करने के लिए थोड़ा खून पसियना पाना पड़ता है इतना बड़ा कांड किया है तोड़ा बहुत खून बैगया हो तो क्या कह सकते हैं फ्रेडी सिस्टर के साथ जाओ और उस लड़की का स्केज बनो आओ जिसकी गाड़ी का एक्सिदेंट हुआ अभीजीत हस्पिटल का सेसी टीवी फूटेज चेक करते हैं और उस गाड़ी की डीटेल्स भी निकालते हैं और तो और उस कमरे का भी चेकिंग करते हैं जहां पर उस लड़की का इलाज हुआ था आईए सर सर यही वो कमरा है जहां पर उस लड़की का हमने इलाज किया था दर्जोग हम पर ठीक है कुना चान मारो इस कमरे का सर एक भी सुराग हाथ नहीं लगने सर उस लड़की का कोई सामान भी नहीं है यह आपर सर अदर भी कुछ भी नहीं मिला कुछ भी नहीं और हम तो यह सोच कर चल रहे हैं के कुनी शाहद लड़की है जिर्म मान लिया के कुनी लड़की है तो फिर वो यहां इस फर्स फ्लोर के कमरे से सेकंड फ्लोर पर कैसे गई होगी कैसे गई होगी यह कमरा फर्स फ्लोर पर है यहां पर इस लड़की पर रिलाज हुआ था खुन भुआ था सेकंड फ्लोर पर तब यह खुनी सेकंड फ्लोर पर पहुचा कैसे पहुचा कैसे अच्छा यह देखो रनिंग पैरापेट है कुनी पैरापेट के उपर से लगता है इस पाइप के जरीए सेकंड फ्लोर पर गया हां निकिल पैरापेट पर उतर जा संबल के संबल के निकिल संबल के के प्रेंग सार हाँ यहां पे शुखावा खुन मला है आपे लगा शुखावा खुन मिला तो फिर जरूर खुनी कि इसी राँष्टे से गया होगा राकेश का स्फून करने पर, देखो देखो, और कुछ मिलता है क्या? बारिक रिक से उपर आओ जा सतने हो? हाँ सर तो लो वेरी गूड जा यहाँ पे सर घिसडने के निशान है और यहाँ पे खाल भी लगी हुए सर ऐसा लगना कोई घिसड गया अचा तीक है दर यहां से यह नहीं पता चल पा रहा है की राकेश का रूम कौन सा है एक काम करते हैं हम लोग उपर जाके राकेश के खमरे की किड़की खुलते हैं सर अच्छा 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 और तो और सर राकेश की मा के रिपोर्ट के मुताबख उन्हें कोई नशीली दवा भी नहीं दी गे इसा अब ही मतलब हो सकता श्रिया कि होस्पीटिल का कोई है होस्पीटिल का कोई है जो खुनी के साथ मिला हुआ है क tür इसे जता।Calमर का फो बुरिण थीघाल कि त्षी करों थेट लिए लीए weird आद्मी का गा गाउग डिख कराह सर उसे जिखागा था है सभ।करा पड़ इस जब हरा गार्या बुग झारल नीचे जख और है एटर और hour जा यार्रो अराम आट ऑट लिएशर क्या है ना सर वो CCTV फुटेज में वो आदमी का चेरा नीचे की तरफ था और ऐसा लग रहा था कि उसे पता है कि कामरा का लगा हुआ है उस फुटेज में गाड़ी का नंबर तो तिका होगा है ना सर एक काम करो इस गाड़ी के टीटेल्स पता करो सर मैंने अपना दिमाग और अपने जासू जोड़ा दिये सर गाड़ी के सारे डीटेल्स ने हमारे पास या बाद है कभी-कभी गलती से तुम सही काम कर जाते हो सर ये तो अभिजीत सर है इसलिए हमारे पास एतनी इंफरमेशन है वरना ये तो गाड़ी के बोर्नेट में ही अटका रहता अरे ये सब क्यों बोल रही हो श्रेया क्या ना मैं उसका पलका जोसका पिछा कर रहे था सर आदमी का नाम गबरू है और उसने अपने किसी मेकानिक दोस्त की मदद से वो गाड़ी भाड़े पिती कौंचे खोली में रहता ही है सर खोली नंबर 420 420 जैसा काम वैसे खोली का नंबर हो भाइसाप जी यह गबरू खा रहता सर वो तो रामलीला में है यह सामने है हाँ जी तो नहीं नहीं रर्वाई लंका जी पती रावाई दास मूवला रावाई हसो मते नहीं तो चमाट मार दूँगा तो मेरे पास है सर्वशक्ति, सर्वशक्ति है मेरे पास, मैं कर दूँगा सबका सर्वदाश आपे होई, तेरा सर्वदाश करने हम आये है और कौन हो आप लोग? गबरू, देख तेरे पावादे जाओ यासे, रावण का सीन चल रहा है आपे तरह सीन देखने नहीं आये, तेरे इस नाटक से पड़दा उठाने आये, समझा? पड़दा उठाने? पड़दा तो कब का उठ चुका है? जाओ, दिस्टब मत कराओ! मैं हूँ रावाण! दिस्टब तो तुमने कर दिया हमें अब यह नाटक बंकर, आम लोग CID से हैं क्या? CID से? यहां पे रुख लो बेले बताना थाना पगावो! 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 यहावो! यहावो! ऑट दो किलीत तो यहावो! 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 यहावाव! इस रेखिए! इसम्यान माराज? इसम्यान? अरे, छोड़ सियाड़ी पिछे आरे, मैं तेरा मन्नु मामा छोड़, छोड़ नाई, यहले, यह थूस, चल्व सुर, अरे, का बाध रहे, वाग पिछे यह बाग, होग भाग पिछे पाङ़ा एंग Kingdom सुर जारा सभी हीला ना तो जितने सरह सब एक साथ फोड़ दूँगा अबे तू रावन है के पीटी उशा नहीं नहीं सर इतना तुड़ाता है अब ये बताओ तुम लोगों ने राकिश को खुण क्यों किया है पेशा हम ने किसी को नहीं मारा तरे वह चुएक तरह भाग क्यो र अब सचाज बता है कटल से ठीक पहले तुम लोगों ने वहां हॉस्पिटल के बार एक्षिदेंन करनाटक क्यो किया था हमारी कोई गलती नहीं है सर उस लड़की ने का था हमें ये सुद करने के लिए लड़की कौन सी लड़की जिसमें एक्षिदेंन करनाटक किया नाम की पैसानते उसे, कहा में लेते उसे? आम तो नहीं पता, हम नहीं मिले वो हमें मिलने आगी थी चॉल में परसुरात को ही भोली तो मेरे एक्टिंग बहुत इंप्रेश्च आपने देखा ना अभी मेरे एक्टिंग एकदम रियल ही कि नहीं हाँ, बहुत अच्छी एक्टिंग करते हो, बहुत अच्छी भागते हो तुम यह बताओ कि इस लड़की तुमसे कहा क्या था? उसने मुझे रोल आफर किया रियलिटी शो के लिए और मुले, हर जागाना चुपे कैमेरे होंगे उनमें बस आई की नहीं रोड एक्सिडेंट के नाटा करना है यह बाय को तु बोलना? अच्छा, फिर तुम दोनों ने भेश क्यूं बतला? उस लड़की नहीं कहाता हमें भेश बदल के एक्टिंग करने के लिए लेख तेरे बचने का से वेगी रास्ता है जो कुछ भी इस लड़की के बारे जानता है बता उसे पैजान सकता है तो? नहीं पैजान सकता और जब भी मिलिये ना वो उसे चेरे पे स्काहर पहन के आती थी और काला चश्मा राप को भी कैसे चेरा दिखिएगा और जब हॉस्पिल में अक्सिडेंट रुआ था तब तो इसकी शगल देखी होगे ना तुमने? नहीं वो खुन से एकदम लगे लाल था मूँ पैचान में नहीं आया अच्छा उसे किसी से बात करते हुए सुना नहीं सुना तो नहीं हा लेकिन मुझे बिली कि तुम बहुत अच्छे एक्टरो दुबारा जरू बुलाएंगे दुबारा बुलाएंगी? हाँ मतलब वो एक और खुन करने वाली है ले चलो नहीं साब भगे को साब वो लड़की है लड़की है तुमें काम बोला था मैंने और भो भी तुम भूल गए अभी ऐसा हो जाता है नहीं यह जो है ना जान मुझकर हुआ है जान मुझकर तुमने संस्किन घर पे छो रहा है ताकि मैं यह दूप में काली पर जाओ और अपने कजिन के शादी में सबसे गंदी लगो सॉरी डाली हम तुमारी कजिन की शादी में नहीं जा पाएँगे वो क्याना कि मुझे ओफ़े से च्ट्टी नहीं मिली मुझे पता था? जान बुच करताई तुमने च्ट्टी नहीं ले ना था? नहीं बाबा ऐसा नहीं है अब पिशले हपते तुम्हें गोवा गुमाने ले मैंने चुट्टी ली थी अब चुट्टी लूँगा ना तो बोस मेरी हमेशा कली चुट्टी कर देगा तो क्या हुआ दूसरी नौक्री दून ले ना वैसे भी ये नौक्री कौन सा सोना बरसा रहा है हमपर दूसरी नौक्री अरे तुम्हारे चक्र में पहले तीन दिन नौक्री चोड़ चुका हूं मैं यह गलिती भी मेरे ऊपर साड़े गलिती ना तुम मेरे ऊपर ही डालो तुम तर शादी पो कीती मेल हाँ यार यार ये सवाल मैं अपने आप से भी पूछ रहा हूं दरे दली जाती है क्या? तुम यह सोचते हो? मुझसे शादी करके पच्ता आहा हो? नहीत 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 डारली मैं अपने माई के जा रही हूँ अरे, शूनो तो सही तुम रहो अज़े अरे डाइली मरी बातो शूनो अब तो ँमें कोई प्रफ्लिम नहीं होगी ना? अब शुरोस शॉरे अधिना, सॉरे दर्ली प्लीज मेरे पाटो उढू अब अधिन पिधे नहीं फौन अधिना, मेरी बातो, सुना हो तूम अंधे लहना चाहते हो, ना? प्लीज मेरे पातो, सुनाम प्लीज जाले मेरी बात तो तो तुम, तुम जिंदा हो, अँआँए तो मननन की वाज है हाँ मननन मननन यह तो मर गया मननन मननन दया, वसी से गला दबा कर मारा गया है गले पर वसी का निशान इतना गहरा है लगता है बहुत ज्यादा प्रेशर से मारा गया इसे हम से इसके शरीर पे कोई और निशान, कोई फिंगर प्रिंट जिससे खुणी के बारे में कुछ पता चल जाए नहीं बहुत चालाक है उसने कोई ऐसा निशान निचुड़ा लेकिन फेंदी मुझे लगता है पहले इसे सामने से धक्का दिया गया और उसके बाद इसे सामने से ही रस्टी से गला दबा करके मारा गया है लेको बहुत आप अगर इस रस्टी को घले की तरफ रखके कोई पीछे की तरफ से कींचे घजा अगर इस वस्टी को कोई इंसाथ सामने की तरफ से गले की दाताब हज़ा बहुत परशण गसा तो निशान सीधा है बाद तो अर यह निशान यही इसे सामने से दबाया गया देखो इस सीधा निशा उपर की तरफ नहीं आप लोग कहा थे आप लोग जब ये खून हुआ सर अप गर के सामने थे सर ये मुसे जगडा कर रही थी और मैंसे मना रहा था सर अबर गलती तो तुमारी थी ना और तुमारी वज़ाए से लड़ाई भी हो रही थी एक मिड़ यह आप लोग जगडाबाद में करते रहे न यह बताओ कि खून किस ने किया सर वो पता नहीं лेकिन वो कोई लड़की थी इसका मतलब आप लोगशें श्रक्राइल को देखा है। नई सर अमने Trade को नहीं देखा। सब्सक्राइब का गईचकी पिर सर जोर से उसके चीक सुनाए दी और अब दौड के यहापे आये और फिर अके देखा मानियल मर चुका था वाच्पन, जरा ठीक से याद करके बताओ कि पिछले दो गंटे में यहापे कौन को नाया था हाँ सर बुझे अच्छी तरीके से आद है मैं पूरा टाइम गेट पर ही ड्यूटी कर रहा था और साहब में साहब और मनन साहब के अलावा यहाँ पर कोई नहीं आया है वो सकता है किसी और रास्ते से कोई अंदर आया हो सर इस घर के चारो और तो यहां गुसना नामुम्किन है ना वोई तो जरूर आया है अंदर अंदर आया खून किया और चला गया और स्विंपूल को चेक किया कुछ मिला सर यह बिना ढ़कन की बॉटल कले लेवा कुछ भी नहीं मिला सर मगर पानी क्या मस्त है हंदा थंदा भूत मज़ा रहे हैं तमकच तुम यहां पर क्या पिकनिक मनाने आये हो ने सर भारत हो भारत हो यह लड़की कौन है जिसे मनन देखे कह रहा था कि तुम जिन्दा कैसे हो सकती हो और वो यहां ही कैसे सर वहां हॉस्पिटल में भी सारे खिड़की सारे दरवाजे अंदर से बन थे वो लड़की किसी तरह राकेश की कमरे में खुसी उसका खून करके वहां से भाग गई जबकि राकेश की माँ वहीं कमरे में मौजूद थी फिर भी उन्हें कुछ पता नहीं चला सर यहां बंगल किसी की तरह रहा है सर यह केस सॉल्व हो गया सर मैं आपको बतातो हूं कि एक बहुत खुंकार आत्मा है सर जो एक लड़की की बॉड़ी में खुस के यह सब पूरा कांड गर पंकरश तुम्हें के अफ्रेडी की बिमारी लग गई है है यह आत्मात्म क्या है निगल चाओ इनने फोटो दिखाओ देखो पहचानता है कि यह आप लोग इसे पहचानते हैं सर यह तो मनन का फ्रेंट राकेश है मनन और राकेश दोनों कॉलेज में एक साथ पढ़ते थे कई बार मिले भी है से मानन की पार्टी में और फिर सर कई बार हमारे घर पे भी आया है राकेश पता था कि यह मनन उसे कहा मिलेगा पर सर हमारे सामने अब भी वही सवाल है वो लड़की इस बंगलों के अंदर आई तो आई कैसे है हां सर वह यह आदमी आस्मान चीर के यह पर जमीन फाड़ के थोड़ी आ सकता है यह जरूर कोई आत्मा हाँ जमीन फाड़ के तो आ सकता है अब जरूर देखो यहां से भार निकलने का जमीन में कोई रास्ता है क्या है सर यह फोटो देखो इसे पहचानते हो आप लोग फोटो में दो कुछ साफ नहीं दिख रही है कुछ पता नहीं चल रहे है यह देखो सर मैं इसको नहीं पेचानता यह कोन है यह सर जान से देखिए शायद कोई निशानी हो जिसे पैचान लो सर्थ हाँ क्या वा सर्थ यह मैन होल खोलो से तो यह है उस खुनी के आने जाने का रास्ता है खुनी यहीं से आया होगा उसे सब पता था कहां से अंदर आना है और खुन करके कहां से निकलना है यह काम करो देखो ज़रा यह रास्ता कहां पर खुलता है हाँ सर्थ साथ साल पुराना बतला है क्या साथ साल पुराना बतला मगर सर उस हादसे का इन दोनों की मौत से क्या तालुक है सर वो जो लड़की मरी थी वो यह है सर नैना अरे सर यह तो वही लड़की है जो कार एक्सिडेंट करके हॉस्पिटल आई थी जिस दिन राकेश एडमिट था हम और यह है उसका असली चाहरा सर मैंने इस लड़की की फोटो दिखा कर कंफर्म कर लिया है गबरुसे उसने कहा कि यही वो आउरत है जिसने उसे पैसे दे के नाटक करने के लिए कहा था और उस नर्स से भी इसी लड़की का ठीटमेंट किया था तो फिर यह लड़की साथ साल पहले मरी नहीं थी सर उस अक्सिडेंट में एक लड़का और लड़की मारे गए थे और पोस्ट मार्टम रिपोर्ट और फिंगर प्रिंट से तो यही कंफर्म हुआ है तो फिर यह मरी हुई लड़की जिन्दा कैसे हो गई जेवंदी यह लड़की जिन्दा नहीं हुई नैना जिन्दा नहीं हुई नैना की जगे कोई है और ही लड़की है कोई और है सर मैंने इस नैना की पूरी डीटेल्स निकाली है उसका इस दुनिया में कोई भी नहीं था अनाथ थी वह तो पिर दया ये बदला ले कौन सकता है सर उसी कार रेसिंग कॉंपटिशन में राकेश और मनन का एक और दोस भी था विक्रांथ एक दोस्त भी था तो पिर दया लगता ये जो भी कोई बदला ले रहा है न शायद विक्रांथ से भी बदला लेगा विक्रांद की जान को खत्रा है दया, विक्रांद को ढूनना पड़ेगा खुनी जरूर विक्रांद के पास पहुचेगा जरूर जाएगा वो विक्रांद के पास द्यान से उस लड़की ने इस रास्ते का इस्तमाल किया है मनन का खुन करने के लिए यहीं से बंगलो में खुछी और यहीं से बाहर आई अगर यहां से बाहर आई है तो उसे यहां से बाहर आते हुए जरूर किसी ने देखा हुगा अरे सुनमे सर अजी सर इस लड़की को देखा है हाँ देखा है ना सर काब और कहां देखा मेडम देखी हम दुकान छोड़के कही नहीं हिलते हैं ठीके रहते हैं यहां पर तब यहीं देखा होगा ना अच्छा वो के दर गई कुछ पता है आपको बस इदरी रोड पे से वो पबलू की टैक्सी में गई है बबलू की टैक्सी कितने बजे दस साड़े दस बजे होंगे मेडम मनन का खून हुआ था सुबह नौ बजे अर क्राइम सीन से मिया पहुचने में तकरीब अने खंटा लगा तो माला शक्सा है निकला अबाइसाब यह बबलू टैक्सी वाले का मोबाइल नंबर है आपके पास सर यही वो जगह है जहाँ पे मैंने उस लड़की को छोड़ा था क्या पे हाँ अब यह तो काफी बड़ी जगह है यह पे किस तरव गई हो गया लड़की कुछ कह नहीं सकते हैं एक आम करते हैं मोबाइल कंपनी को फोन करकर पता करता हूं कि मलाट क्रीम पार्फ ते सुब नगर में कितने लोग है कितने मोबाइल ने ट्रेवल किया है हमारा सस्पेक्ट उनी में से एक होगा ठीक है तुम लोग भी उस लड़की की फोटो तिखा कर उस्टाश करो पिछले दो अधार गंटे पे किसी लिए देखा है क्या हूसा है अलो क्या नंबर पता है? आजिया पाइप सेवें अभी भी आए ओके है कौन से बिल्डिंग थैंक्यू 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 वेरी मच्छ चार लोग यहां पर आयते उसमें से एक लड़की है जो अभी भी आई है उस लड़की का मोबाइल जब राकेश का खोन हुआ तो होस्पिटल के पास था और जब मनन का खोन हुआ तो बंगलो के बास था इसका मतले ड़की जिसका पीछा कर रहे हैं अब लो और अभी यह शीतल नगर में है यह पारिस बिल्डिंग पारिस बिल्डिंग अरे सुनो भाई इस लड़की को तुमने देखा है यहां पर अरे हां साप यह कुछ दिर पले ही यह आई थी अभी बिल्डिंग में गई है कौन से फ्लोर पर थर्ड फ्लोर पर 302 कौन रहते हैं वापर अपर भी डिपक साप का घर है यह कुछ दूनों से शहर के बार गहें अरे तो यह कौन रहता है किसे Southern मिलने आए को दिव्दी बिपक साप के दोस्त आइं विक्रां जी俺 ही रहते है विक्रान? कहिए विक्रान तो नहीं राकेश वमनन का दोस्त और यहां चुपके बैठा है हो सकता है और अगर वही है तो उसकी जन को खत्रा हो सकता है चलो पंकर्च तुम यह रुको देखना बाहर ना चाने बाहर तो कोई नहीं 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 लुद कोई नहीं? और तो को एिन? चाह! चाह! पहाँ पहाँ यह तो विकरांद है मर चुका है तर उस लड़की ने कौर खूंड के और फिर से गायब हो गई नहीं इतनी जल्दी गायब नहीं हो सकती वाच्मन ने बताया था ना अभी अभी तो उपर आई है विल्डिंग में ही कही होगी नीचे से तो हम लोग उपर आये हैं में नेचे आओ नेचे आओ हम बाद कर सकते हैं हमें बताओ हम तुम्हारी मदद करेंगे आजो मुझे कोई मदद नी चाहिए तुम CID वाले कभी मेरा दर समझनी सकते मैं अपने सारे दर्दों का बतला ले चुकी हूँ अब मेरे जिन्दा रहने का कुछ फायद ही नहीं है नहीं देखो हम जानते हैं तुमने नहीं हो उसका चेरा लगा रखा है तुमने और तुमने जो किया है वो गलत किया है गुना किया है तुमने और खुद के जान देकर एक और गुना करने जा रही हो क्यों कर रही हो असा है वान अटूम लाई नहुमे राकेश की मंगेतर तो तुमने खुद अपने मंगेतर के खुन कर दिया? खुन नहीं किया है मेने नहीं किया है मेने खुन नहीं किया है मेने उचुन की सजा जो कानून उसे नहीं दे सका राकेश ने मेरे भाई और उसकी गर्फरेंड का मडर किया था अपने दोनों दोस्तों के साथ मिलकर इसलिए मैनी उसका खून कर दिया लोगों ने उसके घुर्सेंक का खून किया ये तुम इतने यकीन के साथ कीसे कै सकती हो वह तो एक एक सीदैंट मुझे एक सीदैंट नहीं था वो उसी और दिन टाली के दिन और फिर फिर गाड़ी खाई में गिर गए और दूनों की मौत हो गए मैं सिर्फ चौदा साल की थी साथ साल इंतिजार किया है मैंने ताकि मैं अपने भाई और इसकी गर्फिंड की मौत का बदला ले सको उससे हॉस्पिटिल की किड़कियां अंदर से बंद थी और CCTV फूटेज में तुम दिखाई नहीं पड़ी ये काम तुम अकेले नहीं कर सकती थी हॉस्पिटिल का कोई आदमी है जो तुम से मिला हुआ है क्यों हाँ है किसी ने मेरी मदद की थी और उसी ने राकिश की मा को नीन की गोल्या दी थी जो चार खंटी बाद ब्लड में खुलके खतम हो जाती है कौन है वो नहीं मैं उसका नाम नहीं बताऊंगी वो नाम मेरे साथ ही खतम हो जाएगा है चट्टो जाओ धिरसे चट्टो जाने दो मुझे नहीं चीन अचार थी मैं तुम्हें जिन्दा भी रहना पड़ेगा और उसका नाम भी बताना पड़ेगा कौन है वो अधे डॉक्सार कहां जा रहे है वो भी अक्यले अक्यले चीडी डॉक्साहब कहां परिशान हो रहे है क्योंकि आप जिस प्रोग्राम के लिए जाने वाले थे ना वो सारा प्रोग्राम अब कैंचल हो गया है अब आपका प्रोग्राम हमारे साथ हमारे ही जेल में for more updates subscribe to our channel click the show links and enjoy watching the videos you